Good morning students, welcome back to our online classes. बच्चों, हमने अपने पिछले क्लास में जो लाइफ साइकिल ऑफ हैन है उसके बारे में हमने स्टडी करा था और जो एग्स होते हैं एग्स के बारे में भी हमने स्टडी करा था। आज के हम अपने इस क्लास में और भी जो हमारे जो एनिमल्स होते हैं उन सभी के हम जितने भी उनके जो लाइफ साइकिल्स होते हैं उन सभी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो first of all fish. Fish है, fish lay plenty egg in water at a time. जो फिश है वो क्या करती है, वाटर के अंदर ही एग्स देती है। आउट ऑफ this वो बहुत सारे एग्स देती है। Out of this only few develop into babies. उन एग्स में से ओनली कुछ ही होते हैं जो क्या हो पाते हैं, वो बेबी में डेवलप हो पाते हैं। क्यों? क्योंकि fish as some of egg get eaten by larger fish. कुछ जो लार्जर फिश होती है, लार्जर फिश क्या करती है, उनको खा जाती है। ओके, और कुछ जब फिश खा जाती है और कुछ जो अदर एनिमल्स होते हैं वाटर के अंदर, वो एनिमल्स क्या करते हैं, उनको खा जाते हैं। तो इसलिए उनके कुछ ही जो पेंटली ऑफ एग्स होते हैं वो बहुत कम डेवलप कर पाते हैं बेबीज़ में। Okay, generally these eggs obtain warm into the include from the sun rays. Okay, तो उनमें से कुछ ही एग्स में से फिश के जो होते हैं कुछ ही एग्स से बेबीज़ वो हो पाते हैं। ठीक है, तो अब हम करेंगे बच्चों फ्रॉग। फ्रॉग का लाइफ साइकिल देखेंगे। फ्रॉग का लाइफ साइकिल कैसा होता है। लाइक फिश, मैं इसे रीड कर देता हूँ, आपके पास बुक है तो आप भी मेरे साथ रीड करिए। Like fish, frog also lay a large number of eggs. जो फ्रॉग है वो भी फिश की तरह ही बहुत ज़्यादा मात्रा में एग्स देती है। These eggs appear as large cluster of jelly like substance. वो ऐसा लगता है कि जैसे वो जेली की तरह हो, उसको हम बोलते हैं that is वो जो जेली की तरह जो सब्सटेंस होता है that is known as spawn. Okay, the young जो पहला है एडल्ट से क्या आया बच्चों, स्पान आया, वो होते हैं एग्स, और स्पान से बनता है tadpole. The young ones that hatch from the eggs are called tadpole. उसके अंदर से, एग्स के अंदर से जो पहली चीज़ बाहर आती है that is known as tadpole. Tadpole look like very different from adults. जो टैडपोल्स होते हैं वो जो एडल्ट है एडल्ट से बिल्कुल ही अलग दिखते हैं। The process of transformation of a young one into a adult that look completely different is called metamorphosis. Okay, जो बिल्कुल अलग होता है वो जो प्रोसेस है उस प्रोसेस को हम मेटामॉर्फोसिस प्रोसेस कहते हैं। After undergoes metamorphosis the tadpole becomes an adult egg. जो टैडपोल है वो क्या होता है, इसमें आप डायग्राम के थ्रू समझिए। डायग्राम में सबसे पहले एडल्ट, एडल्ट फ्रॉग है, एडल्ट फ्रॉग ने एग दिए, एग से एम्ब्रियोर बना, एम्ब्रियोर से और उससे थोड़े ज़्यादा बड़े एम्ब्रियोर हुए, उसके बाद वो टैडपोल में कन्वर्ट होता है और टैडपोल से यंग एडल्ट में कन्वर्ट होता है और यंग एडल्ट के बाद वो प्रॉपरली एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है। फिर एडल्ट से दोबारा वो पूरा प्रोसेस जो है ये चलता रहेगा। That's why इसे हम क्या बोलते हैं, life cycle. Life cycle means उसका पूरा का पूरा ये जो चक्र होता है लाइफ साइकिल का, ये चलता रहता है। एडल्ट से फिर एग, फिर एम्ब्रियोर, फिर टैडपोल, फिर एडल्ट, ये पूरा चलता रहेगा। तो ये था फ्रॉग का life cycle. Now we will discuss butterfly का लाइफ साइकिल। अब हम डिस्कस करेंगे बटरफ्लाई के life cycle. The life cycle of butterfly has four stage. इसके पास चार स्टेज होती हैं। कौन-कौन सी स्टेज है वो मैं आपको बताता हूँ। Butterflies lay their eggs on leaves. जो बटरफ्लाइज है वो अपने एग्स लीव्स पर, जो पत्तियाँ होती है उसके ऊपर देती है। Okay, a small worm like caterpillar hatched from egg. उन एग्स से जो जब वो एग्स क्या होते हैं हैच होकर टूट कर उनमें से बाहर जो निकलता है वर्म, उसे हम बोलते हैं कैटरपिलर। आपको डायग्राम में भी दिख रहा होगा। ओके, ये कहाँ से बाहर आते हैं बच्चों? एग से बाहर आते हैं। This stage is called larva. इस स्टेज को हम क्या बोलते हैं? लार्वा बोलते हैं। Okay, the caterpillar grow in size by eating the leaves of the plant and develop a protective covering around itself. वो क्या होता है? वो प्लांट्स के पार्ट्स को खाकर धीरे-धीरे वो बड़ा होता है। ओके, बड़ा, जब वो बड़ा हो जाता है तो उसके बाद उस स्टेज को हम बोलते हैं लार्वा, सॉरी प्यूपा। क्या बोलते हैं बच्चों? प्यूपा बोलते हैं। This stage is known as pupa. The pupa shed its old skin many times. The process of shedding old skin by animals is called moulting. वो क्या होता है, उसकी स्किन जो है बार-बार चे-, चेंज होती रहती है, तो उस प्रोसेस को हम मोल्टिंग प्रोसेस भी बोलते हैं। Okay, finally the adult butterfly come out from pupa. Pupa के बाद जो फाइनली बटरफ्लाई, जो एडल्ट बटरफ्लाई है वो कम आउट हो जाता है। ये पूरा इसका बटरफ्लाई का साइकिल है। पहले एडल्ट बटरफ्लाई से एग्स आए, एग्स लीव्स पर आए, एग्स के बाद कैटरपिलर एंड कैटरपिलर के बाद प्यूपा और प्यूपा के बाद एडल्ट बटरफ्लाई। वापसी ये पूरा जो लाइफ साइकिल बटरफ्लाई का है ये मूव होता रहेगा। Now We will discuss grasshopper and cockroach. जो ग्रास कॉपर है एंड कॉकरोच है उसके लाइफ साइकिल के बारे में अब हम डिस्कस करते हैं। The life cycle of grasshopper and cockroach involve three main stage. इसके तीन मेन स्टेज होते हैं। कौन-कौन से मेन स्टेज होते हैं वो हम उसके बारे में चलिए डिस्कस करते हैं। The tiny larva that hatch from eggs. जो टिनी लार्वा है वो एग से बाहर आता है। ओके, जैसे कि आप डायग्राम में भी देख रहे होंगे, सबसे पहले एग है, एग के बाद क्या आता है, नाइम्फ आता है। उसको हम एक तरीके से वो जो उसका सेकंड स्टेज ऑफ ग्रासहॉपर है उसमें विंग्स नहीं होती है। उसके बाद जो एडल्ट वाला आता है, एडल्ट वाले में विंग्स आ जाती है। ओके, तो ये था बच्चों ग्रासहॉपर एंड कॉकरोच का। इस तरीके से ही कॉकरोच के अंदर भी होता है लाइफ साइकिल ग्रासहॉपर का एंड कॉकरोच का। तो बच्चों आज हमने क्या-क्या कंडक्ट करा, हमने फ्रॉग का करा, फ्रॉग के बाद हमने किसका करा था, बटरफ्लाई का करा था, एंड बटरफ्लाई के बाद हमने लाइफ साइकिल डिस्कस करा ग्रासहॉपर का। तो आपको क्या करना है होमवर्क में, ये तीनों ही लाइफ साइकिल्स को आपको ड्रॉ करना है और ड्रॉ करके उसकी पिक्चर क्लिक करके व्हाट्सएप ग्रुप में सेंड करना है। नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे रेप्टाइल्स के बारे में। Okay, animals that give birth of babies. जैसे कि हमने स्टार्टिंग में ही डिस्कस करा था कि जो एनिमल्स होते हैं वो क्या करते हैं बच्चों, वो डायरेक्ट बेबीज देते हैं। और ये जितने भी हमने अभी स्टडी करें, ये बर्ड्स है या इंसेक्ट्स है, ये क्या करते हैं, ये एग्स देते थे। एग्स के बाद इनका सेकंड स्टेज होता था जिसके अंदर इनका जो एग से हैच होकर छोटा बेबी बाहर निकलता है और ये सारा प्रोसेस जो है ये वापसी चलता रहता है। ओके, एग से उसका सेकंड स्टेज, सेकंड से फिर एडल्ट वाला स्टेज, फिर एडल्ट से एग्स वाला स्टेज। तो इन सबको हम बोलते हैं लाइफ साइकिल। आपको होमवर्क मैंने दे दिया है, आपको वो सारा होमवर्क करके व्हाट्सएप ग्रुप में सेंड करना है। बच्चों वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching this video.